नमस्कार, जय हिंद, स्वागत है आपका ONLY NEWS NATION में। लद्दाख में बैक फुट पर पहुंच गया है चीन। जी हाँ, चीन की बौखलाहट साफ दिख रही है और जिस तरह से चीन आज घुटनों पर आया है, आप भी देखकर हैरान हो जाएंगे। कितना शक्तिशाली चीन आखिरकार भारतीय सेना की बड़ाई कैसे कर सकता है। चीन ने इस बात की पुष्टि की है कि भारतीय सेना में वो दम है जो चीनी सैनिकों में नहीं है। अभी मैं आपको एक्सक्लूसिव वीडियो दिखाने वाला हूं। अगर आप भी ये वीडियो को भारत में देख रहे हो तो कमेंट बॉक्स में जय हिंद जरूर लिखिएगा, क्योंकि सेना की खबरें पॉलिटिक्स नहीं होती, सेना की खबरों पे डिसलाइक नहीं बनता, ONLY ऑन जय हिंद और लाइक ही बनता है। इसीलिए कमेंट बॉक्स में जय हिंद लिखिए और वीडियो को शेयर कीजिए कि आज चीनी सैनिकों ने, चीनी के बड़े-बड़े नेता मंत्रियों ने भारतीय सैनिकों की सराहना की है। आखिरकार सराहना करना तो बनता है। जिस जमीन को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने दान कर दिया था, ये कहकर कि ये बंजर है, हम क्या करेंगे, उसी जमीन को आज भारतीय सेना ने अपना अधिकार जमा लिया है। यानी कि अपनी ही जमीन पर भारतीय सेना कब्जा करती जा रही है और अभी तो पूरा का पूरा अक्साई चीन बाकी है, जिसको तो नेहरू ने दान कर दिया था। लेकिन साहब, ये भारतीय सेना है, भारतीय सेना के इस समय हाथ खोल दिए गए हैं, इसीलिए भारतीय सेना की चारों तरफ बड़ाई हो रही है। चलिए बढ़ते हैं पूरी खबर की तरफ। फिर विनती है कि कमेंट बॉक्स में जय हिंद जरूर लिखिए। लद्दाख में बैकफुट पर पहुंच गया है चीन, बौखलाया और कहा कुछ भारतीयों के दिमाग में हमेशा रहता है युद्ध। जी हाँ, सोचिए, भारतीय सेना जो गांव में, अ, मेहनत करने वाले लड़के होते हैं, सुबह उठकर रनिंग करते हैं, यानी पूर्णतः उस हंड्रेड परसेंट देते हैं, तब जाकर वो एक भारतीय सेनानी कहलाते हैं और उनके अंदर वो जज्बे, वो हिम्मत होती है युद्ध वाली। सही बात है। और आज इस बात को चीन ने कबूल लिया है। आज चीन ने कबूला है कि भारतीय सेना हमेशा युद्ध के मूड में रहती है। बता दें आपको, पूर्वी लद्दाख की वास्तविक नियंत्रण रेखा एलएसी पर तनाव पैदा करने के बाद भी सफलता नहीं मिलने की वजह से चीन बौखला गया है। अब वह भारत की अंदरूनी राजनीति पर दखल देने लगा है। चीन के मुखपत्र ग्लोबल टाइम्स ने कहा कि कुछ भारतीयों के दिमाग में हमेशा युद्ध ही चलता रहता है, फिर चाहे देश के अंदरूनी हालात कैसे भी हों। लेख में यूपी BJP चीफ स्वतंत्र देव सिंह के उस बयान का भी जिक्र किया गया है जिसमें उन्होंने कहा था कि पीएम मोदी ने pakistan और चीन के साथ युद्ध की कब होगा, ये इस बात को भी तय कर लिया है।
आखिरकार हम युद्ध को तय क्यों ना करें? जब चीन हमारी जमीनों पर अपना अधिकार जमाने की कोशिश करता है तो हम अपनी जमीनों को क्यों ना अपने हाथ में ले लें। आखिरकार चीन जिस बात की पुष्टि कर रहा है वो कहीं ना कहीं उसका जो नजरिया है वो गलत है। बाकी भारतीय सेना हमेशा युद्ध के मूड में रहती है, ये बात सही है। अगर बॉर्डर पर हम युद्ध के लिए नहीं तैयार रहेंगे, हमारे मानसिक बुद्धि ये नहीं कहेगी कि हाँ हमें युद्ध लड़ना है, तो हम तो पूरा भारत देश भेज देंगे। तो आज जिस तरह से जिनपिंग, जिस तरह से उनके आला कमान अधिकारियों का ये बयान ज़रूर भारतीय सेना को गर्वान्वित करेगा। और आपसे विनती है कमेंट बॉक्स में आप भी जय हिंद जरूर लिखें। बता दें आपको, pakistan चीन ने एक और बात कही है कि अगर वह चीन और pakistan के साथ युद्ध में जाता है तो भारतीय निश्चित रूप से जीत जाएगा। ग्लोबल टाइम्स के लेख में आ, आगे उन्होंने देखते हुए कहा है, लेकिन वह यूपी BJP चीफ की इस बात का जिक्र करने में विफल रहे कि चीन की सैन्य ताकत सहित राष्ट्रीय ताकत भारत से कहीं अधिक है। चीन सरकार के मुखपत्र ग्लोबल टाइम्स में यह लेख विश्लेषक वांग वेनवेन ने लिखा है। हालांकि उन्होंने यह भी माना है कि राजनीति की दृष्टि से भारत एक प्रमुख शक्ति देश है। लेख में उन्होंने दो साल पहले हुए मध्य प्रदेश, राजस्थान समेत पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव का भी जिक्र किया है। उन्होंने लिखा, साल सन 2018 के अंत में BJP पांच राज्यों में सरकार गंवा चुकी है। मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र और इन सब जिलों में, इन सब राज्यों में BJP अपनी सरकार गंवा चुकी है। यह BJP के सरकार चलाने की क्षमता पर संदेह खड़ा करता है। भारत की अंदरूनी राजनीति पर टिप्पणी करते हुए वांग ने कहा, लेख लिखा है कि स्वतंत्र देव सिंह ने BJP की प्रतिष्ठा को भी फिर से स्थापित करने की मदद नहीं की, लेकिन परिणामों को सोचे बिना युद्ध का जिक्र कर दिया है। इससे वर्तमान तनावपूर्ण भारत चीन संबंधों और भारत में राष्ट्रवादी भावना उत्पन्न करते हुए वह BJP BJP के लिए कुछ समर्थन करना जरूर जुटा सकते हैं, लेकिन वह भारतीयों की एक व्यवहारिक मांग को ले जा रहे हैं। स्वतंत्र देव सिंह के बयान से बौखलाए चीनी विश्लेषक का कहना है कि भारत को बेलगाम दृष्टिकोण और कट्टर राष्ट्रवादी भावनाओं को सहारा लेने के बजाय गुडविल सिग्नल भेजने की जरूरत है। दुनिया भर में कोरोना वायरस फैलाने वाले चीन ने लेख में आगे कहा कि अगर भारत लड़ाई जीतना चाहता है तो उसे कोरोना वायरस पर फोकस करने की जरूरत है। दुनिया में सबसे ज्यादा मामलों में भारत दूसरे नंबर पर है। रविवार उत्तर प्रदेश में कोरोना वायरस में मरने वालों का आंकड़ा बढ़कर छह हजार आठ सौ बयासी तक पहुंच चुका है। वहीं इस तुलना में चीन में चार हजार छह सौ लोगों की मौत हुई है। यानी कि चीन के इस लेखक ने भारत में, उन्होंने का कहना है कि भारतीय सेना और देश के प्रधानमंत्री को जीत हासिल करनी है तो कोरोना की वैक्सीन बनाए, यानी कि वो वायरस छोड़े और हम वैक्सीन बनाए। क्या इससे इस बात का प्रमाणित किया जाएगा कि भारत जीत चुका है? चीन तो पहले भी कह देगा कि हाँ मुझे पता था। यानी चीन की दोगलापंथी कहीं ना कहीं भारत समझ चुका है और अब चीन के झांसे में नहीं आने वाला है। अब चीन जान रहा है, चीन और विपक्ष, भारत का विपक्ष और चीन एक जैसे ही लगते हैं, क्योंकि उनकी बातें गुमराह करने वाली और इनकी बातें गुमराह करने वाली होती हैं। चीन आज गुमराह कर रहा है, कोरोना के नाम पर भारतीय सेना को हमेशा युद्ध के मूड में रहते हैं, ऐसी बातें करके, और भारत का विपक्ष एक केस नहीं बल्कि दूसरे केस को लाकर खड़ा कर देता है, जिससे कि सच्चाई छिप सके। लेकिन सच्चाई कभी भी नहीं छिपती है। जिस तरह से कहा जाता है, CONGRESS यही कहती है, आज बल्लभगढ़ का कांड छिपाकर कल Priyanka gandhi ट्वीट करती थी हाथरस केस में। सोचे साहब, इतना बड़ा कांड, इतना बड़ा हमलावर किए गए आरोपी के बारे में कुछ भी न कहकर, बल्कि वो हाथरस का रोना रो रहे। वही हाल है चीन का, वही हाल है चीन का। चीन इस समय हार रहा है, भारतीय सेना ठोक रही है, इसीलिए पेंगोंग झील जैसे कई इलाकों पर भारतीय सेना का कब्जा भी हो चुका है। लेकिन चीन उसको ना दिखाकर चीन ये कह रहा है कि भारत को अगर सचमुच जीतना है तो कोरोना की वैक्सीन बना ले, हम कोरोना की वैक्सीन बनाकर साबित कर देंगे कि हाँ हम जीत गए। साहब, कोरोना की वैक्सीन ही नहीं भारत की जीत है, बल्कि हम बॉर्डर पर खड़े रहेंगे और हमारी भारतीय सेना लड़ती रहेगी और चीनियों को ऐसे मुंह तोड़ जवाब देती रहेगी। चलिए, आपकी क्या राय, कमेंट बॉक्स में अपनी राय दीजिए, जितना हो सके वीडियो को शेयर कीजिए, बने रहिए ONLY NEWS NATION के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।
सब्सक्राइब कीजिए हमारे न्यूज़ चैनल को और बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिए ताकि आपको हमारे न्यू वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे।